हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, सत श्री अकाल। आज हम आए हैं ताजमहल घूमने।
मेरा भी।
हाँ अब बोलो।
हाय गाइस आज हम ताजमहल जा रहे हैं।
सो फ्रेंड्स, ये देखिए अब हम अंदर एंट्री कर रहे हैं। हमने ऑनलाइन टिकट करा रखा था क्योंकि आजकल ऑनलाइन ही होता है, ऑफलाइन टिकट नहीं मिलता है। तो बस हम यहाँ अपना टिकट शो करेंगे फ़ोन पे और एंट्री करेंगे अंदर।
फ्रेंड्स हम एंट्री कर लिए हैं और पीहू को बहुत मज़ा आया ना एंट्री करने में।
हाँ मुझे पता है, मैं मुझे ये पसंद आया क्योंकि इतने दिनों बाद जा रहे तब मैं इतनी छोटी थी तब मुझे कुछ याद नहीं आया।
पीहू
गाइस वो आ रहा वो रहा ताजमहल।
सो फ्रेंड्स, ये देखिए ये हम एंट्री कर रहे हैं, वहाँ का मेन गेट है और यहाँ से एंट्री करते ही जो फर्स्ट ताजमहल का व्यू आता है ना, ऑसम लगता है। ऐसे देख देख के लगता है कि बस देखते ही जाए, इतना दिल खुश हो जाता है। तो देखिए कितना सुंदर व्यू है ना वाकई में। और हम आए भी थे तो इतना अच्छा वेदर था और स्पेशल ओकेशन हमारा भी था, Anniversary था, तो Anniversary celebrate करने हम यहाँ पर आए हैं। Taj Mahal Agra में ही रहते हैं, बट क्या होता है ना, जो चीज़ सामने होती है ना उस पर है ना ज़्यादा फोकस नहीं होता है। तो ताजमहल हम भी कई सालों बाद ही आए हैं। तो बस पीहू का था कि मुझे ताजमहल देखना है देखना है, वो बहुत छोटे में थी तो उसे लेकर आए थे। तो अब उसे जो है, अब उसके मेमोरी में रहेगा कि हाँ उसने ताजमहल विज़िट किया था। तो देखिए काफ़ी अच्छा वेदर था, मज़ा भी आ गया और इतना सुंदर व्यू था ना, आप फ़ोटो वगैरह लेना हो ना तो इतना मज़ा आ जाता है। हमने तो खैर फ़ोटोग्राफ़र किया था तो काफ़ी क्लिक्स हमने करवाया और बहुत इंजॉय किया वाकई में। जो है ना, आप यहाँ पे आओगे तो कम से कम तीन घंटा तो आपका आराम से निकल जाएगा ऐसे ही। यहाँ इतना अच्छा लगता है ना, और घूमने का काफ़ी मतलब काफ़ी बड़ा एरिया है, तो चलते जाओ चलते जाओ और हर जगह अच्छे अच्छे व्यू आते हैं ना, तो क्लिक कराते जाओ तो मज़ा ही आ जाता है। तो आपको कैसा लग रहा है मेरे साथ ताजमहल घूमकर, कमेंट ज़रूर करिएगा। और बस इस तरीके से हमने ना अपना Anniversary celebrate किया और बहुत सुंदर व्यू लग रहा है ना यहाँ, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। यहाँ हम काफ़ी घंटे यहाँ स्पेंड किए इस एरिया में। बहुत अच्छा यहाँ पे हवा चल रही थी और साथ में नदी है तो बहुत अच्छा लग रहा था नदी के किनारे खड़े होकर इस तरीके से देखना। पीहू भी काफ़ी एंजॉय कर रही थी और हमने बहुत सारे वीडियोस वगैरह भी बनाए और भी शॉर्ट वीडियो जो होते हैं वो सब हमने बनाए और मज़ा आ गया। ओवरऑल कहे तो मज़ा आ गया। तो बहुत अच्छा हमारा Anniversary जो है हमने celebrate किया, बहुत अच्छा डे गया हमारा।
और पीहू, स्पेशली हम पीहू के लिए बहुत हैप्पी है कि पीहू को बहुत अच्छा लगा Taj Mahal घूमकर। अब बस हम निकल रहे हैं, इवनिंग होने लगी थी तो ठंड भी था, ठंड का टाइम है तो ठंड बढ़ रही थी, तो हमने बोला चलो चलते हैं। और अब यहाँ से जाने के बाद पेट पूजा की बारी आने वाली है, तो हमने प्लान किया कि चलो केएफसी चलते हैं, केएफसी जाएंगे और वहाँ इंजॉय करते हैं। तो रेस्टोरेंट तो हमेशा जाते रहते हैं, तो पीहू को इस बार खाना था बर्गर, तो बस हम यहाँ से निकल कर सीधे वहाँ पहुँचेंगे। तो बस अब ये हमारा यहाँ से रिटर्न होने का टाइम स्टार्ट हो गया। ये देखिए ये गेट है, यहाँ से हम एग्ज़िट होते हैं, इस गेट से एग्ज़िट होने होता है। तो देखिए बस एग्ज़िट गेट है और पीहू को मैं बुला रही थी, वही बोल रही थी चलो बाय बाय कर दो, अब हम फिर बाद में अब फिर कभी आएंगे <laughs> पता नहीं कब आएंगे, सामने होकर भी नहीं हो पाता है मौका। तो चलिए अब यहाँ से निकलते हैं और हम पहुँच गए केएफसी। पीहू काफ़ी एक्साइटेड क्योंकि उसका फेवरेट चीज़ जो यहाँ मिलने वाला था। तो बस हम ऑर्डर दे दिए थे, अंकित जी लेकर आने वाले थे, तो हमने बोला चलो हम बैठ जाते हैं तब तक से ऊपर। तो हम ऊपर आ गए और ऊपर बैठ गए। सो फ्रेंड्स ये देखिए पीहू ने ये की रिंग ख़रीदा था तो वो ही दिखा रही थी आप सभी को। और बस अब हमारा मील आ गया है, हम इंजॉय करने वाले हैं अपना। तो चलिए इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं और इस तरीके से हमने Anniversary celebrate किया। कैसा लगा आज का छोटा सा वीडियो आपके लिए कैप्चर किया है। जल्दी ही ब्लॉग बनाकर फिर मैं आपसे ज़रूर मिलूंगी और फिर ढेर सारी बातें करेंगे। Bye, take.